दोस्तों आज के हम इस वीडियो में railway Groupd के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को आप लोगों के लिए लेके आए हैं, जिनको हम आसानी से समझेंगे। देखिए, प्रश्न को ध्यान से समझना है। कई लेवल के प्रश्न पूछे जाते हैं और सारे लेवल के प्रश्नों को मैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्रश्नों को हल करा रहा हूँ। देखिए, जैसे question नंबर फर्स्ट है आपका 5/8 गुणे 3/4 और आपका भाग में दिया गया 35/48 का मान क्या है। तो देखिए, इनको चाहे तो आप एग्जाम में क्या करें, उतारने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप बहुत सारे लोग उतारने और कुछ लोग इसको आसानी से सॉल्व कर देते हैं। देखिए, आप जो लिखा गया है 5/8 गुणे आपका क्या लिखा गया 3/4 और भागे को क्या करेंगे, जो भाग इसको गुणे के चिन्ह में बदलेंगे। जब गुणे के चिन्ह में बदलते हैं तो नीचे वाला ऊपर चला जाता है, जैसे यहाँ पे 48 नीचे ऊपर चला जाएगा और 35 नीचे आ जाएगा। ठीक है, देखिए 8 6 48। ठीक है, अब इसको काटिए। देखिए इसको काटेंगे हम कितनी बार जाएगा, 5 7 35। ठीक है, 2 दूनी 4, 2 3 6, आपका कितना हो जाएगा ऊपर, देखिए 3 तिरका 9 और 7 दूनी 14, 9/14 आपका आंसर आ जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर 4 सही है। देखिए, कई तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, सिंपल लेवल के भी, हार्ड लेवल के भी। जैसे question नंबर हमारा नेक्स्ट है, देखिए एक टैंक को 5 घंटे में नल ए द्वारा भरा जा सकता है और बी इसे 8 घंटे में भर सकता है। नल सी इसे 10 घंटे में भरे टैंक को खाली कर सकता है। यदि सभी तीनों नल एक साथ खोले जाते हैं तो टैंक को पूरी तरह से भरने के लिए कितना समय लगेगा। देखिए, कुछ लोग इतना लंबा जब प्रश्न पढ़ते हैं तो उनको बहुत कन्फ्यूजन हो जाता है, जो प्रैक्टिस नहीं किए रहते तो वो इसको स्किप भी कर देते हैं। तो ऐसे भी प्रश्नों को आसानी से सॉल्व करेंगे, क्योंकि जो बोला जाता है इतने बड़े प्रश्न में वो उतने ही आसानी से सॉल्व होते हैं। जैसे टैंक ए जो दिया गया, ए कितने घंटे में भरता है आपका 5, बी इसे कितने घंटे में भरता है 8, ठीक है, और सी इसे कितने घंटे में भरता है 10। ठीक है, अब तीनों का एलसीएम निकालें कितना हो जाएगा, 10 दूना 20, 10 33, 10 चौक 40। ठीक है, एलसीएम ऐसे निकालते हैं, जो बड़ी संख्या रहती है उसको हम पहाड़ा पढ़ते हैं। देखिए इसको कितना हो जाएगा, 5 अट्ठे 40, 8 5 40, और उसके बाद कितना हो जाएगा आपका, ये यहाँ पे हो जाएगा आपका, देखिए ये हो जाएगा आपका, ये यहाँ पे हो जाएगा 4। लेकिन आप यहाँ पे देखिए गलती मैंने किया था, आप लोगों ने भी नोटिस नहीं किया। देखिए यहाँ पे क्या बोलेगा, नल सी इसे 10 घंटे में भरे टैंक को खाली करता है, तो मतलब यहाँ पे सी जो है ये माइनस रहेगा, तो यहाँ पर आपका 4 भी माइनस रहेगा। समझे मैंने क्या बोला, यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने नहीं समझा, जैसे मैंने लिख दिया तो आप लोगों के लिए, इसलिए मैंने आपको माइनस नहीं लगाया पहले, कि आप लोग भी ये गलती करते हैं एग्जाम में, ये प्रश्न को नहीं पढ़ते हैं, जल्दबाजी में गलत कर देते हैं। यहाँ पे लिखा गया नल सी इसे 10 घंटे में भरे टैंक को खाली करता है, तो खाली जो करता है वहाँ पर माइनस रहेगा, तो मतलब ये 10 क्या है, माइनस है। तो देखिए आप क्या करेंगे, तीनों का बोला गया है, देखिए 8 5, 5 में से 4 जाएगा कितना बचेगा आपका, देखिए 8 5 13 और 13 में से 4 जाएगा कितना बचेगा 9, तो आपका कितना हो गया 40 टोटल है और बचा कितना 9। आप जब इसको दोनों को जोड़ लेंगे क्योंकि 8 5 13 हो जाएगा और 13 में से 4 जाएगा 9, तो 40/9 आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है। देखिए ऐसे छोटी छोटी गलतियां होती हैं, जैसे कि मैंने इस प्रश्न में यहाँ पे ये नहीं देखा कि खाली कर सकता है, और मैंने पहले ही देखा था लेकिन चिन्ह नहीं लगाया कि आप लोग भी देखते होंगे प्रश्न को ध्यान से पढ़ते चले गए होंगे, लेकिन जब आप इतनी छोटी छोटी गलतियों को पकड़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि ऐसे भी प्रश्न, घुमाऊ प्रश्न भी पूछे जाते हैं। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, प्रश्न को समझना है। देखिए हम बहुत सारे सिंपल टाइप के भी प्रश्न पूछे जाते हैं जिसमें आपका गुणा और आपके भाग टाइप के प्रश्न रहते हैं, लेकिन उनको नहीं कराता हूँ, जो आपके थोड़ा यूनिक रहते हैं उन्हीं प्रश्नों को कराता हूँ ताकि आप लोग जितने भी प्रश्न करके जाएँ आपको हेल्पफुल ज़रूर हो। देखिए नेक्स्ट question है, एक छोटे पैमाने पर व्यापार ने पिछले वर्ष 75,000 रुपये का लाभ कमाया, इस साल लाभ में 25% की वृद्धि हुई, तो इस साल अर्जित वास्तविक लाभ क्या है। देखिए बहुत सिंपल सा प्रश्न है। यहाँ पे देखिए 25% की वृद्धि तो 100 पे 25% की वृद्धि कितना हो जाएगा 125 हो जाएगा। अब डायरेक्ट हम क्या लिखेंगे, देखिए 75,000, ठीक है, 3 0, अब गुणे, अब यहाँ पे कंफ्यूजन रहता है हम 100 को ऊपर रखें 125 को, लेकिन यहाँ पे क्या बोला गया है, इस साल अर्जित वास्तविक लाभ क्या है, तो वास्तविक लाभ पूछा गया, तो मतलब हमें लाभ चाहिए तो बड़ी वैल्यू को ऊपर रखेंगे, छोटी वाली को नीचे। मैं हमेशा बताता हूँ जब भी आपको लाभ करना हो तो हमेशा बड़ी वैल्यू को ऊपर रखें। 2 0 से 2 0 काट देंगे, आपका कितना बचा 750 गुणे 125। अब इसको जब गुणा करेंगे तो आपका आ जाएगा 93,750, जो कि आपका ऑप्शन नंबर 4 सही है। देखिए आप प्रश्नों को समझिए, आसानी से समझिए कि कैसे हल करना है, कैसे। बहुत सारे लोग इस चीज़ में कन्फ्यूजन में रहते हैं। जैसे ये प्रश्न दिया गया था आपका, देखिए यहाँ पे 100 पे 25% का लाभ होगा, 125 हो गया, लेकिन ये कन्फ्यूजन रहता है कि ये जो 75,000 आपका दिया गया है इसमें 100 को ऊपर रखेंगे या 125 को ऊपर रखेंगे। बहुत सारे लोगों को इस चीज़ का कन्फ्यूजन रहता है। लेकिन जब भी आपका प्रॉफिट होगा हमेशा आपको 125 को ऊपर रखेंगे और 100 वाले को नीचे रखेंगे, क्योंकि प्रॉफिट में हमेशा बड़ी वाली मान को ऊपर रखा जाता है और जो आपका लॉस रहता है उस वाली वैल्यू, अगर लॉस बोला रहता तो आपको छोटी वाले वैल्यू को ऊपर आपको रखना पड़ता। देखिए इस प्रश्न को समझे होंगे आसानी से। देखिए इंग्लिश में भी रहता है, हिंदी में भी रहता है, आपको जिसमें कंफर्टेबल हो आप उसमें समझिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग जो रहते हैं हिंदी मीडियम से रहते हैं। हमारा नेक्स्ट question है, इसको ध्यान से समझिएगा। ये आपके टाइम एंड वर्क से, टाइम एंड वर्क से आपके railway में हो गया, एसएससी में हो गया, बहुत सारे कम से कम 4 से 5 नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं। question नंबर हमारा नेक्स्ट है, इसमें बोला गया अर्जुन अकेले एक कार को 12 दिनों में और भीम अकेले उसी कार को 15 दिनों में कर सकता है। चेतन की सहायता से वे उस कार्य को एक साथ मिलकर 5 दिनों में पूरा करते हैं, तो चेतन अकेले उस कार्य को करने में कितने दिन लगाएगा।
देखिए इतना बड़ा प्रश्न है, बहुत सारे लोग इसमें पढ़ते हैं तो इसको स्किप कर देते हैं, इसको टिक नहीं करते हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। और कुछ लोगों को तो प्रश्न में ही नहीं समझ में आता। जैसे यहाँ पे बोला गया है, यहाँ तक तो समझ में आ जाए, अर्जुन का 12 दिया गया है, ठीक है, भीम का 15 दिया गया है, लेकिन जब यहाँ पे नहीं समझ में आता है, जैसे कि आपको यहाँ पे बोला गया है, यहाँ पे चेतन की सहायता से उस कार्य को एक साथ मिलकर 5 दिनों में पूरा करते हैं, यहाँ पे नहीं समझ में आता। अब देखिए कैसे करना है, जैसे आपका ये अर्जुन हो गया, ठीक है, AR, तो अर्जुन कितने दिन में कर रहा है आपका 12 दिन में कर रहा है, ठीक है। और ये भीम को हम लिखेंगे B से, तो भीम कितने दिन में कर रहा है 15 दिन में। लेकिन चेतन की सहायता से, ऐसा नहीं कि चेतन की सहायता से सिर्फ भीम कर रहे हैं, तीनों मिलकर, मतलब अर्जुन और भीम और चेतन तीनों, तो मतलब क्या लिखेंगे यहाँ पर, अर्जुन प्लस भीम प्लस चेतन, इनकी सहायता से कितने दिन में कर रहे हैं, 5 दिन में कर रहे हैं, ठीक है, साथ साथ मिलकर। अब इनका एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए इसमें हो जाएगा 30 और 45 यहाँ पे आ जाएगा 60 आएगा, क्योंकि 60 जो है 12 से कट जाएगा, 12 पंचे 60, 15 चौको 60 और 12 पंचे 60, ठीक है। अब यहाँ पे बोला क्या गया है, चेतन अकेले उस कार्य को कितने दिन में लगाएगा। देखिए चेतन का सिर्फ काम यहीं पर है, हम यहाँ से क्या करें, अर्जुन और भीम को घटा दें तो चेतन ही अकेले बचेगा। तो क्या करेंगे, जैसे 5 और 4 दिया गया, 5 4 को जोड़ेंगे 9 हो जाएगा, और 9 में से जब 12 को घटाएंगे 3 बचेगा, तो 60 से जब हम 3 को भाग करेंगे तो हमारा चेतन का निकल आ जाएगा, जो कि आपका आ जाएगा 20 दिन। आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है। देखिए सिंपल प्रश्न है, लेकिन आप लोग सबसे बड़ी बात, आप लोग यहाँ पे जो है आप लोग समीकरण नहीं बना पाएंगे। देखिए बनाना बता रहा हूँ, जैसे अर्जुन का दिया गया था कितना 12 दिन, ठीक है, और यहाँ भीम का दिया गया था कितने 15 दिन। लेकिन आपका यहाँ पे जो चेतन की बात की गई थी, चेतन की सहायता से वो इस कार्य को एक साथ मिलकर 5 दिनों में पूरा करते हैं। तो आपको यहीं पे करना, ऐसा नहीं कि ये चेतन को भीम के साथ कर देंगे या अर्जुन के साथ करेंगे, हम इनको तीनों को एक साथ करेंगे, अर्जुन के साथ भी, भीम के साथ भी और चेतन के साथ भी। तो यहाँ पे अर्जुन को भी लेंगे प्लस भीम को भी लेंगे प्लस चेतन को भी लेंगे, तो ये तीनों मिलकर कितने दिन में, 5 दिन में करते हैं। अब इनका जब एलसीएम लेते हैं तो हमारा 60 आता है। अब जानते हैं इसको भाग करते हैं, 12 पंचे 60, 15 चौको 60 और यहाँ पे 12 पंचे 60। तो हम क्या करते हैं, पहले यहाँ से हम अर्जुन और भीम को हटा दें तो हमारा चेतन बचेगा। तो अर्जुन और भीम का यहाँ पे 5 दिया गया, यहाँ पे 4, तो इनको जोड़ेंगे 9 हो जाएगा, और 9 में से जब हम 12 को माइनस करेंगे 3 बचेगा। तो आपका 60 और बचे में 3, इनको जब भाग करेंगे 3 दूनी 6, 20 आपका आंसर आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये प्रश्न भी समझ गए होंगे। देखिए ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे, आपके थोड़ा यूनिक रहेंगे, थोड़ा आपके थोड़ा यूनिक मतलब वो प्रश्न होते हैं, ऐसा नहीं कि सारी चीज़ें आपको प्रश्न में दी जाए, कुछ आपको एडिशनल चीज़ें उसमें ऐड करनी पड़ती है, तो उनको फाइंड करना पड़ता है कि वो एडिशनल चीज़ें क्या हैं। तो आपको ऐसे ही प्रश्नों को करना है। ऐसा नहीं कि आपको एलसीएम निकालना आ गया, समीकरण बनाना आ गया, या आप लोग जो बहुत सिंपल सवाल दिए जाते हैं मान रख के, तो ऐसे नहीं, आप अलग अलग तरीके से प्रश्नों को हल करिए। और अगर आपको अलग अलग तरीके से हल करना है तो मैंने प्ले लिस्ट बनाया हुआ है, तो आप लोग पिछला वीडियो भी अच्छे से देख लीजिएगा, क्योंकि वहाँ से भी आप लोगों को math को एक अच्छे से रिवीजन हो जाएगा कि आपकी previous पेपर में कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आप लोग बहुत अच्छी लगी होगी। ऐसे ही रेगुलर आप लोगों के लिए क्लास होती रहेगी। जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। कमेंट करके बताइएगा क्लास कैसी लगी। फिर मिलेंगे इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आप लोगों का धन्यवाद। जय हिंद।